पाकिस्तान के सिंध्प्रान के सहवान कस्पे में स्थित लाल शहबास कलंदर दरगा के बीतर हुए आतम घाती विसफोट में कम से कम सो लोगों की मौत हो गई और धाई सो से अधिक लोग घायल हो गई ये विसफोट तब हुआ जब दरगा में सूफी रसम धमाल चल रहा था विसफोट के वक्त दरगा परिसर के भीतर सेंकडों की संख्या में शरधालू मौझूद थे चश्म दीदों के मुताबिक धमाके के बाद चारों और सिर्फ लाशे ही लाशे बिक्री पड़ी थी आतंकी संगठन आईस आईस ने लाल शाबास कलंदर दरगा पर हुए धमाके की जिम्मेदारी ली है पुलिस के मुताबिक फिदाइन हमलावर दरगा में घुसा फिर उसने कुछ हैंड ग्रेनेड फैंके लेकिन वो फटे नहीं तो इसके बाद उसने खुद को उड़ा लिय हुआ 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 है